हम खेसारी लाल यादव सबके गोड़ छू के गोड़ लगता नहीं। जितना भी हमारे देवता रूपी श्रोता बड़े जे हमके बहुत प्यार करेला, मोहब्बत करेला, आप सबके दुआ आशीर्वाद हमेशा खेसारी खातिर रहेला और वो सब हमेशा खड़ा रही ले, हमेशा प्यार दिले, आशीर्वाद दिले और वो आशीर्वाद के बदौलत ही हमार जीवन चलत रहेला। बस काल एगो हमार गाना रिलीज हो रहा बा एंगल म्यूजिक से, जौना कंपनी के माध्यम से शायद हम बहुत सारा गाना गौले बनी। शुरुआत में हमेशा एंगल म्यूजिक के गाना हम गौले भी बानी और एंगल म्यूजिक के बहुत ज़्यादा प्यार भी मिलल बा। कुमार रमेश जी के बहुत ज़्यादा आशीर्वाद भी खेसारी के ऊपर बा, चाहे वो महेश भैया होखस या पवन जी होखस, जे भी होखे, पवन पांडे से लेके मैंने जितना भी राइटर सब लोग प्यार दिलस हमके। कृष्णा बेदर्दी जी हमार गांव के, तो सबके प्यार आशीर्वाद मिलल। वही कंपनी से फिर से हमार गाना रिलीज एगो बहुत बवाल वीडियो सॉन्ग और वो सबके एंगल म्यूजिक ऑफिशियल पर कल साढ़े छः बजे देखे के मिली, जवन की बड़ा तगड़ा शूट कैले बनी हम। और आज Live आवे के दू गो कारण रहा हमार। एक तो गाना कल हमार रिलीज होता, आज टीजर भी रिलीज भइल बा एंगल म्यूजिक ऑफिशियल पर, तो ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद देतो बनी लो और दिही लो। एगो डेकोरेशन गाना हमार रिलीज भइल बा, ओकरो के ऑडियो हमरा बात जे कम से कम दू मिलियन होखे वाला बा, तो ऑडियो हौ, ओकर वीडियो भी बहुत जल्दी छूटे वाला बा। तो हम बस दो पर्पज से आज हम Live आइल बनी। एक तो पर्पज हमार गाना की गाना कल रिलीज होता, और एगो पर्पज यह बा कि कुछ बहुत सारा कलाकार जो उनके हमके फ़ोन करके काफ़ी दिन से लोग कहता कि भैया आप कुछ सरकार से कहिए हमारे लिए, ताकि हम कोरोना काल में अपने आप को कैसे जियाएं समझ में नहीं आता है। तो मैं सरकार से निवेदन करता हूं कि इन कलाकारों के लिए जो हमारे ब्यासी को जिंदा रखे हैं, जो हमारे रामायण महाभारत गा के और लोगों का मनोरंजन करते हैं और हमारे सभ्यता को जिंदा रखे हैं, जो झाल बजाते हैं, और हमारी बिहार की जनता स्वाभिमानी होती है, किसी के आगे वो हाथ नहीं फैला सकती। और ख़ास करके कलाकार लोग जो कि झाल बजाने वाले, बैंजू बजाने वाले, ढोलक बजाने वाले, ब्यास लोग गाने वाले, सब लोग मैंने तरह तरह हो चुके हैं। हमारे ऑर्केस्ट्रा ग्रुप जो कि जो कि लड़कियां गा डांस करके और हमारे दुनिया को मनोरंजन करती हैं और अपना घर चलाती हैं। ऑर्केस्ट्रा ग्रुप के लोग अपना घर चलाते हैं नाच गान करके शादी ब्याह में, लेकिन इस कोरोना काल ने डेढ़ साल से सबको घर बैठा दिया है। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है सरकार से, सरकार अच्छा करती है, अच्छा कर रही है, लेकिन मैं बस ये रिक्वेस्ट आप सबसे कर, सरकार से विनती करता हूं मैं कि प्लीज़ उन कलाकारों के बारे में आप ज़रूर सोचिए, क्योंकि वो हमारे बिहार की जनता, मैं फिर से बोल रहा हूँ, बड़ी स्वाभिमानी होती है, वो किसी के पास हाथ नहीं फैला सकती। तो कलाकार के तरफ से जो चीज़ें हैं, वो बेचारे घर बैठ गए हैं, उनको कुदाल चलाने नहीं आता है, क्योंकि वो सरस्वती पुत्र हैं, वो लोगों का मनोरंजन करके अपने जीवन को चलाए हैं, वो रामायण महाभारत गा के लोगों तक पहुंचा कर और दिनों रात अपने जीवन को चलाए हैं। और वो कलाकार आज घर बैठ गए हैं, उनके पास कोई रोजी रोटी नहीं है। तो मैं बस सरकार से निवेदन यही करना चाहता हूँ कि प्लीज़ हमारे बिहार की जनता के लिए और कलाकार के लिए प्लीज़ आप सोचिए, क्योंकि बहुत सारे आर्टिस्टों का, बहुत सारे ब्यासगढ़ ब्या झाल बजाने वाले, क्योंकि मैं भी उसी विधा से आया हूँ, मैं भी रामायण महाभारत का ही कलाकार था, और आज आप लोगों ने प्यार देकर अपना अपने दिल का राजा बना लिया इस अपने बेटा को। तो थोड़ा सा दुखी हूँ इस बात से कि जिस विधा से मैं आया हूँ उस विधा के लोग मुझसे जितना हो सकता है मैं कोशिश करता हूँ करने के लिए, लेकिन मैं चाहता हूँ कि सरकार भी उन कलाकारों के लिए उतना ही सोचे जितना एक व्यास अपने कलाकार के लिए सोचता है, जिस तरह एक व्यास अपने रामायण महाभारत के लिए सोचता है, क्योंकि हमारे संस्कृति को जिंदा रखने में हमारे व्यासों का बहुत बड़ा योगदान है। रामायण महाभारत गा के हमारी सभ्यता को जिंदा रखते हैं वो। तो प्लीज़ मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं प्लीज़, ताकि ये सरकार तक पहुँच जाए वीडियो, ताकि हो सके तो सरकार हमारे कलाकार बंधुओं के लिए, ऑर्केस्ट्रा पार्टी के लिए, उन लड़कियों के लिए जो गाकर अपने जीवन को चलाती हैं, प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप सबसे कि आप प्लीज़ वीडियो पहुँचाइए, ताकि हमारे उन कलाकारों के लिए, हमारे बिहार की जनता जो स्वाभिमानी होती है उनके लिए चला जाए, ताकि सरकार के तरफ से उन कलाकारों को कुछ ना कुछ मदद मिले। हफ्ताहिक अगर मद, मद, मदद मिलेगा तो जब ये कोरोना काल खत्म होगा तो मैं रिक्वेस्ट नहीं करूंगा आपसे, क्योंकि वो डेली कमाने वाले लोग हैं और अपने बीवी बच्चों को पाल लेंगे, अपना पेट पाल लेंगे। लेकिन मैं चाहता हूं कि जब तक कि कोरोना काल डेढ़ साल से आज उनको घर बैठाया है, तो जितना हो सके अपने उन कलाकारों के लिए ज़रूर बिहार सरकार करें। ये आपका भी दायित्व बनता है, क्योंकि आप पे विश्वास है हमें, और विश्वास है तभी हम आपको वोट दिए हैं, और आपका भी कर्तव्य बनता है कि उन कलाकारों के लिए ज़रूर करिए। और कल जो मेरा गाना रिलीज़ हो रहा है, आप इतना प्यार और इतना आशीर्वाद दीजिए। जितने भी मेरे फ़ैन हैं, जो मुझे प्यार करते हैं, जो नहीं करते हैं, उनके लिए भी दिल से प्रणाम है कि आप खुश रहिए, खुशहाल रहिए, और अपने भाई को ऐसा ही आशीर्वाद, क्योंकि आप सब इंसान होते तो शायद मैं बोलता कि आप इंसान हैं, आप इंसान नहीं भगवान हैं, और भगवान से हमेशा हम बस सिर्फ प्रार्थना ही कर सकते हैं अपने जीवन के लिए। तो ये भगवान स्वरूपी जन, जनता से मेरी प्रार्थना है, विनती है कि आप ऐसे ही प्यार करते रहिए। और तोरा गैला के गम में सुनु सनम दुगो बियर मंगा के पी ले हम, जो गाना कल मेरा एंगल म्यूजिक पे रिलीज हो रहा है, उसको ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद दीजिए और एक इतिहास की तरफ ले जाइए। लव you मेरे भाई, लव you मेरी जान, लव you मेरे भगवान। ऐसे ही न मोहब्बत करते रहिए। I love you.